इन में से कौन सी लेखी का विर्सा मुंडा के विद्रो पर एक किताब लिखी है मिर्दुला गर्ग, महा सुवेता देवी, अंकिता वर्मा या फिर आसापूर्णा देवी इस कोश्चन का एंसर दीजे काफी इंपोर्टेंट एक बुक है जो की पता होगा विर्सा मुंडा विद्रो सबसेदा इंपोर्टेंट होता है जारकंड में विद्रो के बारे बात कीजेगा उसमें भी इस पे एक किताब लिखा गया है फिमिल क्रेटेक्ट द्वारा तो कोश्चन दो भाई सिपर इंपोर्टेंट बनेगा तो हैलो जारकंड वेलकम टो लर्नर्स गराज एजुकेशन आज की इस क्लास में देखेंगे जारकंड चीके और कंट पेर का पार्ट नमबर एट सारे आगर पहले बार यहाँ पे आये हों तो क्लास नमबर आप लोग वन्स देखिएगा 2023-24 के एक्जाम के लिए यह काफी fruitful लेक्चर है जो कि आपको लेटेश डेटा सार प्रभाइड कराया जा रहा है including current affairs सीजेल, एकसाइज, एसाइज समय लेक्चर फैदा पहुँचाएगा साथी साथ JPSC में ही फैदा पहुँचाएगा JPSC का previous question चल रहा है 2021 का उसको भी देखेंगे और यह जब कभर होगा तो जीजी साल में JPSC के एक्जाम हुआ था उसका हम लोग प्रिबेसेर question देखेंगे और साथी साथ JPSC का भी कुछ question आपको discuss किया जाएगा चली class को इस्टार्ट करते हैं इसको देखेंगा तो कौन सा कार्ट इनको दिया जाता है नीला लाल पीला या पर सफेद आई इस question को ना तुरह detail में discuss करते हैं जैसे देखेंगा तीन द्रग कार्ट आपको देखने को मिलेगा एक लाल कार्ट होता है आप लोग फस भी होगा एक पीला कार्ट होगा अब एक सफेद कार्ट होगा मतलब शी mm नहीं होगा यह कोईखी होगा तो अलग लोग कें पास बजाल कार्ट होगा दूसरा तिसरा जो आता है card वो है पिला card, yellow card तो इसको बोलते हैं अंतोधा card जो कि अंतोधा यन योजना के तोफ़ जिसको दिया गया था और इसमें क्या होता है कि इसका term से condition सुनिएगा थोड़ा अगर मान लेते हैं कोई परिवार का मुख्या मर गया है कोई विद्वा है या एक ऐसा परिवार जो कि 60 साल से उपर है उसको जो है से इस योजना के अंतरगत सामिल किया जाता है अत्यधीक निर्धन परिवार तो समझ गया है तो answer आपको मिल चुगा होगा कि यह पीला card होग गया तो अंतोदय योजना का लक्षी समुनिमन में से कौन सा है सबसे गरीब तबका है गरीब रेखा से उपर यानि कि अपील सभी लोग के अब पिछला पर तो answer इसका सबसे गरीब तबका होगा यानि कि society में जो बहुत ही ज़्यादा गरीब लोग है उनको सरकार जो है लोग किया गया था तो सारा चीज को डिटेल में इसकस कर दिया ते जहरखन में योजना के बारे में था इसको देख लीजेगा और आपका जितना सिस्टम में इसा मिलता है वह पीडियस के तुरू होता है ना पॉब्लिक डिश्टिवेशन सिस्टम यानि कि जो सालवची न ईसको डिसकस कर दिया अब ईपोर्टेंट योजना आए हैं जो अको गी पता Yaak Jamal Pos ले लीजेगा एसे मैं से सेंसे कर दिया था तो आ यह थोड़ा से योजना को डिटेल में इसकस कर लेते हैं सबसे पहले आता है सुकान्या योजना einige 24 जनवरी दो हजार जो हैसे 19 को जारखन में सुरू किया गया था हम 18 साल तक 40 हजार रुपिया आपको वित्ति साहता दियाएगा टोटल 6 बार इसका अलग-अलग कंडिसन होता है कितनी बार दिया जाता है उसको डिटेर्मेंट डिसर्स करूंगा तो एक अलग टॉपिक बन जा उसका मुख्य मंत्री कन्यादान योजना है तो यह जो ऐसे 30,000 रुपिया इसमें दिया जाता है लभार्ती के लिए सर्थ सुनिएगा आपको बीपिल होना चाहिए निकि लाल काड होना चाहिए है घर में आईव 18 से ज़्यादा होना चाहिए कन्या मतलब कोई लड़की का 21 साल दो हो रहा है लेकि लड़का का 20 साल हो रहा है पाव 6 महिना तो फिर लाब नहीं मिलेगा बाई 21 से उसका ज्यादा होना चाहिए 21 and 21 प्लस समझ गया और जो सालाना आया है 72,000 रुपिया से कम होना चाहिए ते सब कुछ टर्मसें कंडिसन है सुकन या योजना के लिए और यह योजना पुनर विवा पर लागू नहीं होगा यह इसी तो ऐसे कुछन आपको जहा है से फ्रिक्वेंटली पुछती है ठीक ना जैसे कि आप लोगों बताया था कि पीटीजियो डागे योजना था उसमें पुछा गया था कि जो ऐसे आपको सारुजनिक भी इत्रन कि मलीन वस्तियों के चात्रों को विद्याले से जोड़ना था यानि जो पदा खोका जो स्लम एरिया में लोग राते हैं लोग मक्या स्टूडेंट्स रहते हैं यह बच्चे रहते हैं वह इसकूल तक नहीं पहुंच पाते हैं तो वह ही हैसे पंक लगाने की बात किया झा र किसी को याद है आ रहे है थोड़ा सोचिए बात बताता हूं उसको पीटी जी डाकीय योजना बताया था 2017 में सुरू हुआ था उसके बाद जैसे आदिम जी जाती को 35 किलो अना जोह से पहुचाना होता है घर घर पहुचाना होता है समझ गया ना घर घर चलिए उसका जोहार योजना है जोहार योजना को देखीगा तो वर्ल्ड बैंक इसको सपोर्ट करते हैं और 2017 में इसको सुरू किया गया था और इसका में परपस से ग्रामिन विकास को बढ़हावा देना जोहार का भी फूल पॉम होता है अब करें जोहार का भी फूल पॉम होता है निश्टा था आपका ग्यानुदा योजना तो ग्यानुदा योजना 2017 में सुरू किया गया था इसमें सिक्षा की गुनोता में सुधार करना होता है जैसे कि देखीए कि आप यह सरकारी स्कुल में काफी प्रोब्लम होता है कि देखता हूं तो अगर मैं कुछ बात करूं तो जैसे देखीएगा वन टू टेन क्लास था तो यहां पर ने सरकारी स्कुल में जहारखंड कॉम्पूटर पढ़ा ही नहीं जाता है कॉम्पूटर देखिए इतना सारा कोश्चन पूछा जाता है साथ ही साथ जो है विना हम हो पाएंगे बिल्कुल नहीं हो पाएंगे तो सब कुछ पोलीसी में जोड़ा सा कोवर्मेंट को चेंज करना चाहिए तो यही कुन होता में सुधार करना है नेश्ट देखिए आप लोग मुख्या मंत्री सक्की मंदल स्मार्टफून योजना है 2007 का है और इसे महिलाओं इसको बिसो बैंक सपोर्ट कर रही है आठ मार्च 2017 को इसको सुरू किया गया था और 14 से 24 बर्स के लड़कियों का महिलाओं के लिए है देखिए गाई स्योजना में 14 से 17 तो होता है लड़की और 17 से जैसे 24 सक महिलाओं होती है तो यह एज जो आपको देखने को मिलेगा जो एज 14-24 यह भी इंपोर्टेंट है डार्यक आप से पूछा जाता है और बीसो बैंक देखिएगा इसको इसको भी मैं किलियर करना चाहूंगा तो जो 16 सत्रह यहां पर लिखा हुआ है यह जो 16 सत्रह है इसको वर्ल्ट बैंक के द्वारा जो हैसे मंजूरी मिल गया था 2016 में ह समझ गया मंजूरी 16 में मिल गया था लेकिन 17 में शुरू किया गया था इसलिए 16 सत्रह यह लिखा हुआ है और 8 मार्च को क्यों तो 8 मार्च बाप लोग इंटरनेशनल विमेंस डे मनाते हैं जो की 2023 का थीम है एसलेरेटिंग इक्वालिटी यही है ना दूसरा कुछ है एसले से 125 जोनती में इसको शुरू किया गया था और यहां तो बता ही दिया कि विद्वाओं को आवास उपलप्त कराने के लिए है पहला चरण में इसको देखिए का अज शुरू किया गया था तो इगाड़ हजा रखा गया था कि आवास बनाना है मुखे वंतरी जन्वन योजन 2016 में आया था और हरी छेद्र को बढ़ावा देना है हरी छेद्र गाने के मतलब आप लोग चार आया है कि प्लांट और जो फोरेश्ट कवर है बढ़े चीक है कि जार्कों ने पता होगा 29.76 परसेंट ही जो हैसे फोरेश्ट है है ना इतना ही है और परति वेक्ति जो परदम देखने को मिलेगा ओके शुलिए शरंड़ा पुलिष आपको पता होगा पेसिव में फला फेला हुआ है निश्ट आता है तिलका मांजी पंप योजना तिलका मांजी पंप योजना 2016 में आया था और किसानों को सिचाइस्ट उपलप्लप्द कराना है आप लोग बा विद्या लक्ष्मी योजना 15 नौवंबर विर्शा मुंड़ा की जयनती पर सुरू किया गया था और यह बलिकाओं को के ड्रोप आउट को कम करना है ड्रोप आट मतना समयते हैं स्कूल से छोड़ देते हैं बचियां इसकूल नहीं जाते हैं ड्यू टू मेनी रेजन बहु योजना 2014 में शुरू किया गया था और बालिका के नापर स्वर्मिकों को जो लेबर कटेगरी के लोग होते हैं उनको जो हैसे पांच साल तक 5000 रुपए जो हैसे बीतिय साहता दिया जाएगा सरस्वती योजना के तहद उसके बाद मुख्य मंत्री दाल भात योजना है 15 याद हुआ तो समझे से अजादिक इजस्रमिनाने के लिए आप लोगों को पार्टी दिया गया था 15 अगस्ट 2021 को ठीक है इसको याद रखिएगा या इस योजना का नाम देखिएगा 2021 में ठीक है डालभात के नाम से क्या है चेंज कर दिया गया इसको गुरू जी रसोई योजना कर दिया गया है गुरू जी रसोई योजना इसको कर दिया गया है सिवु सरयंके नाम पर पतावगे全 रूलिंग रहती है अपने नाम पर नाम रख देती है चीक है ऐसा सेंट्रल में भी आपको देखने को मिलेगा मुख्य मंत्री लक्षमी लाडली योजना पंद्रा नॉबर 2011 को सुरू किया गया था ठीक ना पंद्रा नॉबर बिकास करना है तो अलग अलग जो टाउन है चोड़ चोड़े टाउन उसको मेंड सिटी जो हैसे अच्छा सड़क से जोड़ दीजिए तिक ना जो हैसे अपने आप डेवलोपेंट होने लगे का क्योंकि लोग यहां पे बहुत सब्सक्राइब प्रोडक्शन जो हैसे कर सकते ह आर्या मतलम अट्रेक्टिंग रूरल यूद्ध इन अग्रिकल्चर फुलपाम बता दिया ठीक है तो क्वेश्चन बचा नहीं सब्लक सोच रहां कि नहीं बोल गया इन में से क्या जार्खंड की जंजातियों का एक प्राचिन धातु सिल्फ कला है तो धातु सिल्फ कला है इसको देख लीजेगा इस तरह से कुछ होता है तो देख लीजेगा यहां पर सिंग बोंगा है ठीक है मेल और फिमेल यहां पर फिमेल का लिया गया है इतना अबोसन आप लोग मेल तो करेंगे नहीं तो मेल और फिमेल जो था से यहां पर फिमेल को लिया गया था सिंग बोंगा है जो की दियुता है आपको पता होगा तो ट्वाइज कचुवा का है से बनाएगा दोकड़ा आठ और इसमें एक मतका वाली जो हैसे एक लीडी का जो हैसे चितरन किया गया है इसमें चीज़ता नहीं बोलेंगे धोकड़ा आठ के थू जो हैसे बनाएगा तीतर से जो आपको कलाकारी आप लोग देखते हैं उसक नेः någon चल्क 자्री के लोग है मुखरू को बनाते हैं और मोली जिणाती को जार kwad me जो हैसे शिर्पकार जिन्जाती कहा जाता है पुछेगा किनमे से कौन से जिखते हैए सीपकार जिंगेस उतर्तीय को जार exist कर दिया interacting में कॉन सा टेखनिक उजी ताहा है कोन जिखते हैं कौ करते हैं question number 3 क्यों इन में से किस वेक्ति को पदम स्री प्रसकार नहीं दिया गया है सलेंद्र कुमार बंदुपद्याय मेहंद्र सिंग धोनी दिपिका कुमारी प्रेम लता अगरवाल या फिर राम दयाल मंदा तो आंसर इसका हो जाएगा सलेंद्र कुमार बंदुपद्याय इनको पदम स्री नहीं मिला है इनको पदम भोसन मिला है और एक वीडियो में एक चेंज आपको देहने को मिल रहा होगा जो के बी यानि कि जो सेलेंद्र कुमार बंदुपध्याय को पदम भोसन दिया गया था 2010 में बागी कुछ जो पर्सनाल्टीज है उनके बारे में देख लीजे यह परसन आपके लिए काफी जाद है पता नहीं कल का मैं सब्सक्राइब करने में इसको परजेंट करने में काफिट समय लग जाता है तो निंद कम लेता हूं इसी चलते देखिए जो है जबकि मुझे पता है बकायदा मुझे ट्रीक भी आथा इसका कि गंशा जारब मित्र तरह से आठ होता है चोटा-चोटा-चोटा जाता है उसको आप लोग मुझे चमा कर दीजेगा वह कौम निलेने के चलते होता है कि ज्यादा हो जाता है कि लेक्टर जो इतना आसानी से नहीं आता है इसको देखिएगा तो पूरा एक-एक पिपिटी बनाना होता है सच करके उसके बाद इसको जो हैसे डिकोर्ड करना ह उसका अपलोड करना होता है उसका दूसपर वहां चेक करेगा उसके बाद आप तक जया से वीडियो पॉब्लिक होता है तो असानी से वीडियो आप लोग को नहीं मिलता है तो इसलिए बोलता हो इस आगे पढ़ाए काफी जाता मिनत लगता है पैसे तो नहीं आ रहे इतना पहले पदम सरी फिर पदम भुसा उसका मेजर द्यान चंद किलतनावाड 2007 में दिया गया 2007-08 के लिए दिया गया इनको जहार खंडरतन में दिया गया 2007 में भाई देख लीचेगा और अभी ICC जो हैसे प्लेयर ऑफ देकेट का वार्ड भी मैंजसिंग धोने के लिए को ही मिल है इसको द्यान अखिएगा और यह क्यों दिया गया है एक क्वेशन आपको अलग लिए जाम में पूछा जाएगा आप लोग कॉंडोक्स में इसका आंसर दीजिए और आप लोग इंसर नहीं दे रहें क्या कोई दिकत है क्या आंसर दिया किजिए का ना तो ठीक है कोई अब लोग आंसर एक दो क्वेशन का दिया किजिए ठीक है उससे आप मुझे भी आचा लागेगा और आपको याद होगा यह क्वेशन का भी दाइंपोर्टेट है ने दिपिका कुमारी इनको पदम स्री 2016 मिला अर्जुन आवार्ड दोजार मिला है अर्जुन आवार्ड इ देखिए कि इनके बारे में अगर कुछ इंपोर्टेंट में डिसकस करों तो यह इनका ना संबंद जो हैसे एक परवतार ही है ठीक है मौन्टेरेन परसंग है तो ओल्डेस्ट विमेंट टो एसकेल मौन्टेरेस्ट यह ऐसा परसंग है जो कि सबसे ज़्यादा उम्पर में जह से मौन्टेरेस्ट पर चड़ी है और एड़ एज ऑफोर्टी फाइब और दुनिया के पहली महिला है जो सातों महादीपों के सातों चोटी उची सबसे उची चोटी पर चड़ चुकी है एवरेस्ट पर दो बार फटा करनवाली पहली महिला है इनको देख लिज़े काक जीत नाठक अकैडमी अवर्ड 2007 में दिया गया था यहां पर दीपका कुमारी वाला सही कर दूंगा ना ठीक है ना कन्फुजन अपलोग मतलब टेंसन अपलोग मतलीजे थोड़ा बहुत जो एरर हो जाता है तो उसको पीडिएफ में प्रवाइट करा दिया जाएगा तो आ जाता है जाता है जाता है जर्या सबसे नंबर वन पर आता है ध्यान रखीगा बोकारो में उसके बाद नोर्थ कर्ण पूरा तो कभी भी नोर्थ कर्ण कर्ण पूरा आप लोग मायंड में सुनियेगा तो नोर्थ जो कर्ण पूरा कोलफिल्ड है उसमें क्या क्या आता है रीजियन राची वाल रीजियन है चितर पूरा राजमल गों में है जहां पर अभी डिस्कस किया था जपला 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 आज़े जैनल या है पष्छिम मगाल में है इसको ध्यान रखेगा तेसे आख कुछ सब कुछ'RE इस्ता इंफर्मेशन हो गया आपके लिए नेक्स स्लाइड देखिएगा यह होता है जारखंड स्टेट मेंडर डेवलोप्मेंट करॉपरेशन लिमिटेड जी एस स्टेट कर लीचे का अपर ज्यादा टाम वेस्ट नहीं करूंगा फूर्पम देख लीचेएगा सराची डिसकर्स होग चुका है इसका जिर्मिली हो गया तैसे कोशन चाटने के लिए पूछा जाता है चोटा नागपुर का पठार किस चटान से बना है सिन जोईक मेस्वी जोईक पे लिए प्रिक्यमप्रियन तो इसका D हो जाएगा इसको डारेक्ट आप लोग याद रखेगा प्री केंब्रियन टाइप को रोग से बना है और इसमें आपको जितने भी तीन तरह का रोग पढ़ते हैं सेडिमेंटरी होता है इगनियस मेटामोर्फिक सारा आप लोग को देखने को मिल जाएगा तो प्री के इंडिया से शक्ते हुए जितने राजहें उसमें यूपी को छोड़कर बाकि सब ने फैला हुआ है तो पश्केन को विल जाते हैं तो ऑपने आपको इंक्लूड किजें जारेकं बिहार पस्र्शिव मंगल और चर्दीजगर देखने से चोटहनागपुर का पथार जो होता है उसको अध्योगिक भारत का दिल कहा जाता है यानि कि इंडेस्ट्रिय इंडिया का हट अगर मिंडल ही नहीं रहत तो के इंडेस्ट्रिय चलेगा नहीं चलेगा जी से दिल नहीं रहेगा तो हम लोग का ज compliments चलेगा उससे लागत कोईला नहीं रहेगा तो इंडिस्ट्रिन नहीं चलेगा इसलिए इसको दिल का जाता है उसको बढ़ देखेगा चोटनागूर का पठार है यह मिसेज जो है से दामदर घाटी रिट घाटी से बाती है रिट भली आपको पता होगा के नर्मदाव तापती रिवर पढ़े होंगे और इस पठार का जो एवरेज हैट देखने हों मिलेगा औसत उचाय वह 700 मीटर है एबफ सी लेबल इसको ध्यान लखेगा एबफ सी है तो डिस्कस कर दिया प्री केंब्रियन टाइप का रोग जो है से आप लोग मतलब होता है चोटन अबुरक पठार में और पीटिफ जुरू डाउनलोड कर लीजेगा चाहर खंट में लोव इस पात की कितनी का इस थापित है देखिए कप लोगो रटना नहीं है ठीक है क् इसमें आपको थोड़ा से लगए तो आंसर मिल जागा एक तो पकार विश्टिल प्लांट अपका टीसको है तो इसमें रटने का हो सकता नहीं है से आपको नहीं भी पता है तो भी आप लोग आंसर कर सकते हैं ठीक है बेस्ट आन्योर नॉलेज और यह देख लेते हैं पहला पटार स्टिल कंपनी जो सवन डेखा करके रिवर किनारे है जमसितपुर में तो इसमें अपना लोहा जो है स्टिल बनाना है तो उसमें लोह होता है iron प्लस, chromium प्लस nickel होता है, शनले सिटल बनाने के लिए तो लोहा तो चाहिए, तो लोहा जो हैसे 9 मुंडी खान से लेती है, 9 मुंडी WS कहाँ पे है, वे सिवम में उसके वाज जो बदाम पाहडी है, उहां से भी लेती है और कोईला जो इसको मिलता है, वे जहरिया और रानी खंज से मिलता है, कोईला, कोईला भी जरत होता है और पानी जो हैसे वही स्वन रेखा नदी से लेती है, इसको देख लिजएगा Your company, और देखिएगा तो इसमें दो चीज होता है, देखिएगा तो इसमें अगर बोला जाए, तो 1911-1912 दोनों डेट आपको कहीं ने कहीं देखने को मिल जाएगा तो देखिए जो लोहाक उत्पादन यहां पर शुरू हुआ था, वो 1911 से सुरू हुआ था लेकिन इस्टील का उत्पादन 1912 से सुरू हुआ था, इस चीज आपको मैंड में कन्फिजन नहीं होना चाहिए साथ में अस्थापना हुआ, उन्हें 11 में लोहा का प्रडक्शन हुआ और 1912 में आपको इस्टील का प्रडक्शन होना सुरू हुआ था तो सारा देख लीजेगा, ऐसे कोशन आपको बनती है निष्ट आता है जो बगारो इस्टील प्लांट है, उसको देख लीजेगा, 1964 में रूस के सहयोग से इसको अस्थापित किया गया था और जो लोही के आपकोर्ति यहां पर होता हुआ क्योंजर की खानों से होती है लोही के जातने के लिए इसे इतना डीटेल में आपको बताया हूँ संपूर्ण भारत का जो इस्टील उत्पादन में जारकन के सेधारी 20 से 50 परसंट एक क्वेशन और डिसकस किये जा चुगा था और देखिए एक क्वेशन वहां पर छूट रहा था तो यहां पर देखिए यहां पर आया था कुछ इंडर्शी से रिलेटेड न्यूज था न्यूज क्या बोले इंफर्मेशन मुलता हैं तो यहां पर डाल दिया हूं जैसे इंडियन इस्टीट ऑफांडरी एंड फोर्ज इ पहंड चल रहा है इनको करिक्तिश तो इसमें थिंफंसे होजए घ्ली घ्जायगा शिवर से हनकता चाहर इंटेशनल को चाहिए डियंगे से भी लोग यहां पर आएंगे बाबाधाम की नगरी में दर्सन देने मत्यकार अगर सेंट्रल जेल आप लोग बोल सकते हैं तो यह रांची में है जहां पर बिरसा मुंडा जी जिवनास्टिक के लिए हैं और यहीं पर 34 नेशनल गेम हुआ था जिसमें जारकंड का अस्थान पाच्वा रहा था जारकंड जो है वह हीनु रांची में लोकेटेड है 2013 में इसको उद्गाटन किया गया था राजयपाल उसमें सयद हमत थे मद्यकरागार जो सेंट्रल जेल देखने मिलता है बिर्सा मुंडा मद्य या सेंट्रल करागार बोल सकते हैं रांची में उसके बाद एथलेट्रिक इशडियम के न देखने मिलेगा रांची में 1994 में इसको इसको इस्टेब्लिस किया गया था बोल सकते हैं और यहां इक सीट्व कंजर्बेशन का उदाहरन है जेपेसे में अल्ड़ेडी कोशन पूछा गया है एक सीट्व कंजर्बेशन आपको बताया था जैसे माल लेते हैं कि ना यह जो अरिजिनल बोल सकते हैं यहां जो नेचुरल इनिविटेट है कच्छुवा का तो यहां पर पोटेट करी रहे हैं तो इसमें इन जोहां से इन सीट्व कंजर्बेशन हो गया अगर कच्छुवा यहीं पर आ रहा है तो इसमें पोटक्शन आप लोग इस यहीं पर कर रहे हैं तो उसको एक सितू कंजर्वेशन कहा जाता है तो बिर्सम मुंटेजी जो एक सितू कंजर्वेशन का अंदर गथी आता है ने इस question important है आपके लिए वो question जो सुरू पूछा गया था उस question का answer जो है से इसी में आपको मिलेगा दूसरा बात है question में आपसे पूछा था कि कहां पर जो है से एक झारकंड में संस्कीत बिस्तो बिद्याले बनाया चाएगा तो तो संस्कीत बिस्तो बिद्याले बनेगा वह बताना भूल गया था चीक है वैसे करें मेरे साथ ऐसा को जाता है कि भूल जाता हूं तो बाद फोरेस्ट तो देखिएगा अरेन्य अधिकार है मुंडा विद्रोपा धारित पूस्ताखा अब यह पूस्ताख कुने सत्तर में प्रकासीत हुआ था जारकंड कैसल ओभर ग्रेप्स है उसका देख लिजेगा मोसमी राग है नागवनसावली है और मारंग गुंप के जैपा सिंग तो देखिएगा इसको मैच करते हैं तो सबसे पहले जो अरेन्य अधिकार है पुस्ताख वो मुंडा विद्रोपड़ा धारित है और यह जो बुक लिखा गया था वो लिखा गया है महास्विता देवी के द्वारा इसका एंठ्सर हो जाएगा आपको फूर ठीक है उसके बाद देख लिजेगा झारकंट कैसल और ग्रेव तो जारकंट कैसल और ग्रेव से हो विटर दास लिके है ना विक्टर 10 लिके था बाद वह समीर रॉक जो वुक है वह लिके हैं जौन लकडा इसको याद रखेगा नाग वन सा वाली जो तयार किया गया था वह वेनिराम मेहता के द्वारा तेयार किया गया था और मरांग गॉम के जैपाल सिंग को कहा तो उन पर जो बुक लिखा गया वह गिरिधारी राम गोंजु के दर लिखा गया इनको हाली में पदम सिरी दिया गया है वह डेट कौन सा है इसलिए question mark यहां पर डाला गया है तो आप लोग answer इसका दीजिए कि इनको पदम सिरी कब दिया गया है यहां कंट फिर में question बनेगा important personality है तो इसका answer देखिए हो चाहेगा option यहां पर गलत है मैं जब देखा है इसको तो पता चल गया गलत है यहां पर एक कैसान पर फोर होना चाहिए था बी कैसान पर फाइफ होना चाहिए तब जाकर यह option सही होगा तो यहां भी mistake में कर दिया sorry for that तो answer पता चल गया अरन्य अ पुस्तक है जो कि 77 में प्रकासित हुआ था और इसके रेटर मासवेता देवी है तो ध्यान रखेगा यही वह personality है जो की मुंडा विद्रों पर धारित एक पुस्तक लिखी है मासवेता देवी इंपोटेंट परसनाल्टी है याद एक है बुक इंपोटेंट है अरन्य अधिकार यह पुराना भी बुक है पता होगा उन्हों सततर का लेकिन यह मुंडा विद्रों पर है तो इंपोटेंट बने का जारखंड कैसल कैसल पता है क्या होता है इंग्लिजय स्टेल समझ गया कास्टल व्ला गवर क्यों ऑफ पर ऊपुक हें यानि कि कॉफुपर किल्व बना गया था ठीक है चलिए तो आंसर इसका हो जाता ठीक है अगर यहां पर आंसर फोर और फाइब रहता तो जहारकंड के कौन से नेता मध्य पर्दिस के राज़ेपाल के रूप में कारे किया है भीस्क नरायन सिंग, सीबू सोरेन, रामेसवर ठाकूर या फिर रमेस बैस देखिए यह जो पर्सन है उनका नाम है रामेसवर ठाकूर तो रामेसवर ठाकूर देखिएगा यह गोटा के परसनल्टी है और मध्य बज़ेश के राज़ेपाल के रूप में यह कारे कर चुक है है जो करेंट और रिलेटर इंफोर्मेसन देख लिएजे करेंट और जो एलेबेंथ गोवर्नर जारकन के आया है वह सीपी राधा क्रिश्णन है तमिलांटू के यह परसनल्टी है फॉस जो गोवर्नर थे परभाद कुमार थे यह नाइंट एट एटरी आइस बैच के जो आध और गोवर्नर जो होता है वो आर्टिकल 155 में है ठीक है एंट अपॉइंट्मेंट ऑफ गोवर्नर के बारें बात किया जा रहा है ठीक है ने तो इससे देखिएगा देशलवी के वर्नर तो तीरपने विससे शुरू हो जाएगा तो आनसर इसका हो जाएगा रमेस्वर्ट ह अपकूर ओके अंसर इसका सी है सीवू सुरें गवर्नर नहीं है तो तो पर सना है जो कि जार्खन के तीन बार मुख मंत्री बने हैं इन में से बिसम को चटना है जादू गोडा तुम्राटी बग जाता नर्वा पाहड पिट नाव मुंडी समझ में आ रहा है चुनिये जड करती है तो आपको याद होगा कि यह क्या है यह और माइन होगा तो वागी साथ हो गया कैसे जुगोडा उरनियम का है तो यह ना अभी अब कंफर्म है तो एची पता है तो अपलोग एंसर लगा सकते हैं उस बात तुम्राटी बग जाता नर्वापाड सारा का सारा यूरें खान है ध्यानगी के जारकंड में अंसर इसका ई हो जाएगा और यूरियूम को जारकंड में 1951 में खो जा गया था जादू गोड़ा में लेकिन प्रोड़क्शन सुरू किया गया था 1967 से 57 नहीं है 67 है मैं बारवाइस बात में फोकस करता हूँ नामूंडी लोव ऐस के समधित है बाकी सारे देखिएगा तो UCIL है UCIL यह यूरियूम कारप्रेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड जोकी उन्हीं सरसट में असापित है और प्रोड़क्शन सुरू हुआ था उसके दौरा जो संचाली ते यूरियूम की खाने है तंबा खाधान घाट से लम देखने मिलेगा पस्चिम सेवू में और एक सूर्दा भी है जो की न्यूज में रहता है तंबा खाधान की लिए खेतडी राजस्थान में कामबा खाला ना एक जीके में याद रखेगा काफिभेमस है हो गया बाकी हम लोग कोल में नमबर वान और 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 मॅर में नमबर थर्ड है और कोल कितना है हमारे हमारे पास 28 परसेन्ट याद रखेगा यह कितना 26% है और यह लगभग 18% है ठीक है लगभग डेटा होता है थोड़ा पूद आगे पीछ हो सकता है एकादो पॉइंट याई 0.5% अंसर इसका ई हो जाएगा नाव मंडे समझ गया है तो रिजनी का भी question ने करा दिया इस qreston 11 आता है धार्खन में मंडेगा के लिए पहली लोग अदालत कब लगाई गई थी जो पहली लोग अदालत लगाई गई थी वा 2009 में लगाई गई थी जिस समय करेंट करके याद किएगा जारखंड में पहली बार जो ऐसे राश्टपती सासन लगा था 19 जनवरी से लगा था पहली बार जो राश्टपती सासन लगा था वो कितना दिनों के लिए था और how many days आप लोग इस question का answer दिजें कितना दिन के लिए था question ऐसे बनेगा तो 2009 इसका answer है मनरेगा के लिए लोग अदालत लगाया था मनरेगा आप लोग देखीगा यहां लोग अदालत के बार बात किजेगा ता आप लोग नागसा पड़े होंगे आप लोग देखते हैं तो उसमें फ्री लीगल सर्विस दिया जाता है जो कि पदा होगा यानि कि ला के आगे जैसे सब कोई बराबर है आर्टिकल 40 हमारा समिधान का करता है तो ओ हो गया प्लस में आर्टिकल 39A बोलता है कि इक्वल मतलब इसमें जो है है अमीर हो आपको जर्स्टिस मिलेगा अगर में पास पैसा नहीं है तो आप उनको मार के चले चाहिएगा ऐसा तो नहीं हो पाएगा हमारे पास आर्टिकल 39 है हम कोट में बकैदा चले चाहेंगे ठीक है तो आंसर इसका 2009 है तो बच्चा समझ के आख ना दिखाना आर्टिक उसका जो है से पावर आता है ठीक है ध्यान लगेगा हरे गार कोट शार्कण को भारत का 21 हाइं देखिए का यहाँ पर कुछ आपके यहां आपर क्यों ले लिया इसको तो नहीं लेना चाहिए था यह कुछ एक्स्टा नियूश हो गया इंफॉर्मेशन नेक्ष्टा होगे, इसको यहाँ पर ने डलना चाहिए था, इस रिलेटर नीज हुआ ही नहीं, देखे जार्खन जो वही था, लीगल सर्विस जो ऐसे आतुरिटी था, तो नाइटेटी सेबन में आया था, इसको देख लीजेगा, उसके बाद अभी बारतम में देखेगा, जो पैट्रोन इन चीफ है, जालसा के, तो वही जो ऐसे और ने अन्रेबल यहाँ पी जस्टिस संजय कुमार मिसरा, यह दा रहा है, यह जार्खन के चोदाओं में, जो ऐसे 14 जो ऐसे चीफ जस्टिस है, जार्खन हाई कोट के, तो वही जो लोग अदालत हो इंडिया का जो फॉस्ट पेपरलेस असेम्बली बना था, वह जार्खन था, जार्खन का जो लिश्टिसम देखेगा विधान सबा, वह कुटे कराम रांची में देखने को मिलेगा, यह सब यह दखेगा, विधान सबाया तो रटना नहीं है, आपको ठीक है, कैपिल सिटी म बिकाउस, कॉल्ड इजर्ब, काट लिजे, रिनुबल है ही ने, इबंडेन्स अफ वाटरफोल, पानी से है तो सोच सकते हैं, इगनेस रोक सार रीच इन मिनरल्स, मिनरल्स निकलेगा, तो वह जो ऐसे बोल सकते हैं कि रिनुबल होगा ही नहीं, लार्ज रिजर्ब औफोरे तर्बाइन लगा सकते हैं, तर्बाइन जो ऐसे डैनो में लगा दीजे, जनेरेटर आवा जो ऐसे मेकैनिकल एनरजी को इलक्टिकल एनरजी में कनवर्ट करके देदेगा, यह कुछ कहानी होता है, तो हमारे पास एबंडेन्स अफ वाटरफोल है, जिसके चलते जहारकन के पास रिनुबा एनरजी का काफी ज्यादा सम्हावना है, इसको त्यान रखेगा, जल बदीद भी आपको देखने में लगा हुआ है, और वाटरफोल भी बहुत जादा यहां पर देखने को मिल जाएगा, जो तिन चार इंपोर्ट बहुत ज्यादा बड़े-बड़े हैं, अरे भाई, दोबारा कुर्शन क्यों आ रहे हो, दो अब्जर्वड क्लाइमेट चेंज इन जारकन इस भी काउल, जारकन में जो क्लाइमेट चेंज आप लोग के देखने को मिल रहा हुआ, किसके चल देखने को मिल रहा है, तो यह एंत्रोपोजनिक फेक्टर है, यानि कि म दूबार निकालेगा, तो उर्जा जहत्र जो करते हैं, उसका बिल्कुल सही बात है, ग्रीन आउस इमेशन के चलते भी जैसे, जैसे भी जैसे रिस्पोंसेबल है, जारकन इसा दूथ होई है, सब जोह से इसे ग्रीन कर रहा है, सारे जो सार रिजन हो जाएगा, जह से, ऐस स्टेट वार्टर प्लिएसिया उसका मेल पर्इस क्या होता है इसका मेहन परस अहीं स्टेट वर्लेटि को कम करुएdoo जो प्रकृति को कॉब करना जार्खन एस्टेट वार्टर है ढुद Всक्रा उैंखर चलिए है यह जो हताँ एड्रेस्स एडेसेसेसं के एविलिटी औप कॉम्टिक इन्टोल जी एजी इमिशन पर मोट्स एफॉरेस्टेसेस्ट फिर अंडर टेकिकिंग प्रोजेक्ट्थ पो रिस्टोरेसटीर सेंद्रिंग और इंफ्रास्ट्रक्ट्ट्ट्ट्थर पुदेखिए जो कि आरकहन्ट डिजेष्टान जो मैंचमेंट प्लान है उसका पर्पस है बुनियादी धाचा को बहाली करना बुनियादी धाचा जो पर चांज़ को ने Idhos आंहे हैं उसको जएसे बाहल करना है उसको फ़यक्शन कि जो मझबूती करना है यानि कि जो योजनाए है उसको और ज्यादा जो हैसे मजबुति से आप लोग इंप्लिमेंट करेंगे तो अंडर्टेकिंग प्रोजेक्ट्स फोर रियस्टोरेशन एंड इस्टेंटिंग और इंफ्रास्ट्रक्ट्टर और जो हैसे रियस्टोर करने के बाद यहां पर किया ज चैनल डिजेस्टर मैंजमेंट आथोडिम्स फर्टेंट फुल्फम देख लिजएगा संथर चंड एक संप्लन ऐट में इसको बला स्पटै-चैना तो इसका कौन प्लान का एक पार्ट नहीं है तो इसका इंसर हो जाएगा स्टार्ट सोसल फोरेष्ट्री और अल्डेष्ट्री करने का मतलब जो वानिकी आप लोग सुरू कर रहे हैं इसका प्रपस क्या है तो विभीन चेत्र में जलवाई पर जोखिम के पाचान करना कि कौन-कौन सा चेत्र है सब्सक्राइब करने के वहां पर ज्यादा सतकता हम लोग रखेंगे हर एक चीज के मामले में उसका एक्सेस एंड रिकमेंड स्पेसिक मेजर्स फॉर क्लाइमेट चेंज मैटिगेशन यानि कि जर्वाई परिवर्तन समन के लिए विश्चिश रुपायों को आकलन और समन कर लागे कैसे को चीज को रिडियूस कर सकते हैं अंसर कर दी है इसका फॉरेश्टी एक फ़ंक्शन नहीं था नेस्ट कुछ नहीं था ध्यान सुनिएगा फ्रों दा डिकेड डिकेडल डिस्ट्रीशन ओफ रेनपॉल इन दा स्टेट्ट फीच ओड़ फ्लॉइंग इस्टेट स्टेट्मेंट बिल्कुल सही हो जाएगा इतना ही चोटा-चोटा मिश्टेक आपको किया जाता है ठीक है यूपी सिम देखेगा इदा माइनुट माइनुट सा मिश्टेक करकर रखेंगे ठीक है तो यहां पे गड़वड़ था दस्टेट विटनेश्ट सेभिया ड्रॉफ यानि कि 2000 के बाद ज्यादा यहां पर सुखा या अकाल पड़ा बिल्कुल से स्टेट्मेंट है रेंफॉल वाज मैक्समुम डूरिंग 1901 के बीच में रेंफॉल क्या था मैक्समुम था और यहां से में इसको रेंफॉल देखिएगा तो लगबक सोला सौ मिलिमीटर मीटर त दुनिया नहीं बढ़ सकते हैं इतना ही थोड़ी है तो देख लीजेगा मिनमम एभरेज जो रेलफॉल हुआ था वह नहीं था मैक्समुम था और दो जार एक से आठ वीटनेश सार्फ डिक्लाइन इन इंवर रेलफॉल यानि कि वालसिक जो देखिए का डिक्लाइन था या अब बारिस हो भी कहा रहा है जब लोग गौम रहा है तो गौम में जो कच्छा सड़क पता उसमें मचलिया ठीक है साब यह सब आया करते थे आप तो कुछ आता ही नहीं है तो अनसर इसका सी हो जाएगा ठीक है ध्यान से इसको देख लीजेगा देख लीजेगा देख डिकेट में आप लोग देखिएगा लुदे जिट ज़ारकंड में तरंदाजी संग के जो अधियाग्हा हुआ है और यह जो ऐसे तरिक संग यान कि भारति Remo 111 उसके विदियाग्ज है अंसर इसका सरायके लग खधावा रिजन हो जाहें का सराय के साथ हमान उसके बाद पर्चमी सिभम और पुर्वी सिभम तीन आते हैं आपको डिस्टिक तो दिस्टिक और तो विनिमाइस दा इंपेक्ट ओफ मैनिंग ऑधा इस्टी गोवबन थे प्रपोस्ट तो ब्रेंग लेस्टेटिव में इस इन लाइन सब्सक्राइब करने के बारे में बात कर रहे थे ताकि प्रवान का नुक्सान को कम किया जा सके भूमी का चरण हो जाता है करने के मतला को योजना को बनाना है और समय पर उसको संसादन मिलने चाहिए कोई भी प्लान अपलोग बना दिये सब कुछच कीacht जरूरी है दूसरा बात है अगर योजना बन गया है तो इसको डिलीवरी भी जो अच्छा से होना चाहिए प्रिकनिंग मतलब आप लोग पढ़ लिए तो एक्जाम भी अच्छा होना चाहिए जल जल दी ना ठीक है टाम ली हर एक साल एक्जाम हो जाना चाहिए दू तब आप लोगा जोब होगा तो सब इसका काम होता है स्टेट इस्टेरिंग कमिटी का और इसको देखेगा तो इस्टेट जो में स्टेट इस्टेरिंग कमिटी होता है उसको डिवलपिंग कमिशनर डिवलपिंग कमिशनर यानि कि जो विकास आयुक होते हैं उसी वही हेड करते हैं तो आंसर इसका बी हो गया परपस यह सब सारा तो question में ही लिखा हुआ था नेशनल प्लान और जारकण बोल देगा जारकण सोरी यहां पर है नेशनल प्लान और जारकण लिख किया था 30 जून 2008 को तो यहां दो किएगा 30 जून 2008 सब्सक्राइब करेंगे जो कि लास्ट सिक्स मन्त का राउंडव मैं करा रहा हूं ठीक है आए गिनीच बुक फॉल्ड डिकोर्स कोशन काफी इंपोटेंट है और कोशन में छोटा-छोटा नीज मैं आपको नहीं दे रहा हूं ठीक है वह सब दिखूंगा जो ज्यादा जादा इंपोटेंट कोशन आपको प्रभाइट करा रहा हूं जिसको पुछ जाने के संभावना बहुत ही ज्यादा है कुछ भी अलग चलते वल्टे कोशन आपको नहीं पुछ देंगे ओके और एक तो आपका फ्यूजर डिसाइड नहीं कर पाएगा तो ज्यादा इंपोटे सकता हूँ गुच बूक वरड्टिकोट में अपना नाम दर्श कराने वाले तो गनीज्च बूक ऑफ वर्ल्टिकोट में नाम जो दर्श कराया है और रांची कराने वाले यह देखिएगा तो परतिवताक आपको देखने को मिल रहा हूं यह यह में हुआ था टीम यूए मै मिटर जो है से विट का था चोड़ाई और 51 मिटर जो है लंबाई इतना पर जो है से पेंटिंग मनाना था इसको देख लिजेगा फीट था तो आंसर इसका भी हो जाएका जम्बो 21 कि जीले में प्रिपेट स्मॉट मिटर शुरू करने की योजना है गड़वा बोकार खुट्टी या पी रांची तो आंसर इसका डी है पाइलेट प्रोजट्ट पर पाइलेट प्रोजट्ट कभी भी सुनते है न तो वो समझ प्रोज़ी कि उसको न एक तरह से बोल सकते हैं कि पहले बार सुरू किया जा रहा है कि किस तरह से वहां काम कर रहा है देखने के लिए तो उसको पाइलेट पर एक हजार मिटर लगा गया था रांची में तो पहले आप लोग पेट किजेगा तभी घर में बिजली जलेगा अगर्वाइस नहीं चलेगा ते होता है प्रिपेटे स्मार्ट मिटर और यह रांची में लगाया गया था इंपोटेट नियूज है ध्यान रखिएगा दूतरा बात है इसमें मीनमम रिचाज आप लोग सो रूपया का करा सकते हैं ठीक है सो रूपिया अच्छा एक नियूज हो रहा है देखिए छोटा नियूज है टाटा इस्टील जार्खन लेटरी मिट हुआ था रांची में हुआ था ना रांची में हुआ तो डाल दिया टाटा इस्टील का जार्खन लेटरी मिट हुआ था यह लास्ट सिक्स मन्त है ठीक है नॉमबर दि जिता है फॉर्स नेशनल वह था पैरा थ्रोब थ्रोब वाले गेम है तो उस चैंपियन सिब में ज्यारकंड ने गौल्ड मेडल जीता था शोरी सिल्वर मेडल जीता था तमिलांडू में इवेंट हुआ था ध्यान लगेगा सिल्वर मेडल भूलना नहीं है हाली में फॉर्स इंडिया के सेल्फ मेड वुमेंड टूसाइड टू की सूची में किस लेकिका को सामिल किया गया है तो यह ज्यारकंड की लेकिका है इसलिए पर डिसकस कर रहा हूं तो यह जनसिता करकेटा अंसुता लेक्रा जैसे आपको दे को राइडर मतलब साथ में मिलके हेल्प किये थे किसका तुहिंड एस सिन्हा का टैस्क को चिकर आंसर इसका भी हो जाएगा जनसिता करकेटा इनको याद दखेगा परस्णाल्टी है दूसरा बात है इनका दो बुक है अंगोर और जडों की जमीन जडों की जमीन जडों की जेके जी आजाएगा तो आंसर इसका हो गया बी, जनसीता क्रिकेट है पास्ट बोली नहीं इसको जो हैसे इनके दोरा बुक भी जो हैसे पूछा जा सकता है तो वहीं पे जहांके दिपका कुमारी है तेवन्दा जी वाली रांची पांचवी जहारखन अंदराश्टी फिल महसे के सुरुवत कहां पे हुई तो देखिए यह अंदराश्टी लेवल का फिल्म फेस्टिबल था जहारखन में तो यह इंपोटेंट बनेगा कौन सान नमर का था पांचवा कोस्टन कैसे पूछा जाए तो आपको कोस्टन मतलब दीकत नहीं होना चाहिए यह समा परसाथ मुखर जी भी से दलाव हुआ था यह रांची में ही देखने को मिलेगा अनसर इसका ए हो जाएका यह पी लिखा हुआ है इसमें 32 देसे को तीरपन फिलुक को जोसे परदसित किया गया था होगे इंपोटेंट निव पांच तो इसको देख लिए कुछ रिलेटेंट इंफरमाशन आपको दे रहा हुआ आशा है कि क्लास आपको क्लास आपको फूटफुल रहा होगा यह पिर अगले क्लास में वीडियो केकी आफ़लोग जरूर किजिए और शीयर भी आफ़लोग जरूर किजिए नहीं कर रहे हैं एड़ देरेट लेर्नर्स कराज एजुकेशन जाहिन